सब्सक्राइब कीजिए OCFE चैनल को और बेल आइकन को दबाईए चैनल के लेटस अबडेट्स सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों आपने अपने लाइफ में पुल यानि की ब्रिजिस तो बहुत देखे होंगे और उन्हें पार भी किया होगा लेकिन क्या आपने कभी ऐसे पुल के बारे में सोचा या देखा है जो की भूतिया है जिसकी वज़े से लोगों के अंदर एक दहशत बनी रहती है अगर आप भी जानना चाहते हैं उन्हीं दुनिया के पांच सबसे खतरनाग और रहसमई पुलों के बारे में तो इस वीडियो के साथ बने रहिए और चल पढ़िए मेरे साथ उन ब्रिजिस के सफर पर नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं वन चैनल फाइंड आवरिधिंग तो आईए शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों सबसे पहला है गवर्नर्स ब्रिज जो की मैरीलेंड में स्थित है यह ब्रिज पैटिसेंड रिवर के उपर बना है दोस्तों इस ब्रिज की भूतिया कहानी जुड़ी है एक औरत और उसके बच्चे से लोगों द्वारा यह कहा जाता है कि एक दिन एक औरत ने अपने नए जन्मे बच्चे के साथ खुद भी इस ब्रिज पर सूसाइड कर लिया था क्यूंकि उस औरत की शादी नहीं हुई थी सुनाई देती है दोस्तों दूसरा है क्लिंटन रोड ब्रिज जो की अमेरिका के न्यू जर्सी में स्थित है यह असल में एक 10 मील लंबी सडक है जिसे क्लिंटन रोड ब्रिज कहते हैं इस ब्रिज से जुड़ी एक कहानी जो सबसे ज्यादा प्रख्यात है वह है कि अगर कोई भी ट्रेवलर या परियटक इस रोड पर मौझूद डेड मैन कर्व पर पहुंसता है और वहां से पानी में सिक्का डालता है तो किसी लड़के का भूत उस सिक्के को वापस उपर फेक देता है लेकिन आखिर वह लड़का कौन है और उसक कि कहानी क्या है यह किसी को भी नहीं पता तीसरी स्थान पर आता है डैनविल इंडियाना में स्थित एवन हांटीड ब्रिज यहां इस ब्रिज के भूतिया होने के पीछे की कहानी बताई जाती है एक कंस्ट्रक्शन वर्कर की उस कहानी में एक construction worker जो की एक बार वहां काम कर रहा था और उसने शराब पी रखी थी वह गलती से एक cement wet के अंदर गिर गया और उसके साथी भी उसे नहीं निकाल पाए और यह हाथसत तब हुआ जब bridge को बनाते वक्त वहां एक जगा पर cement डाला जा रहा था माना जाता है कि उसी worker की आवाज आज भी वहां सुनाई देती है जो की देहशत से भरी होती है चौते नमबर में आता है दा बनी मैन ब्रिज जो की वरजीनिया में स्थित है यह एक railroad या train ब्रिज है माना जाता है कि यहां रात में जाने पर आपको एक आदमी हाथ में कुलाड़ी लिए खड़ा दिखेगा जो की एक बनी मैन का भूत है यह घटना शुरू होती है जब वरजीनिया में इस्थित एक mental hospital को बंद कर दिया गया था और वहां के सभी patients को दूसरी जगह shift किया जा रहा था तभी गाड़ी का accident हो जाने की वजह से कुछ patients वहां से भाग गए और जंगल में जाकर छिप गए जिसके बाद किसी की वहां मौत हो गई तो किसी को वापस पकड़ लिया गया लेकिन सिर्फ दो जनों को छोड़ कर जिनका नाम था मारकस वॉल्स्टर और डूगलस ग्रिफन माना जाता है कि वह दोनों काफी दिनों तक जंगल में ही रहे और उन्होंने वहां खरगोशों को मारकर खाया जिसके बाद वह उन मरे हुए खरगोशों को पेड़ पर लटका देते थे यह काम ग्रिफन किया करता था हॉस्पिटल और पुलिस के अधिकारी लगातार उन दोनों की तलाश में थे एक बार अचानक वाल्स्टर मृत पाया गया जो की उसी ब्रिज की टनल की एंटरंस पे लटका हुआ था और उसके पैरों पर एक नोट चिपका हुआ था जो की ग्रिफन ने लिखा था पुलिस ग्रिफन के पीछे लग गई एक बार जब पुलिस ग्रिफन का पीछा कर रही थी तो ग्रिफन भागते वक्त उसी ब्रिज पर ट्रेन की चपेट मा आ गया और वहां उसकी मौत हो गई ग्रिफन को ही बनी मैन कहा जाता था क्यूंकि वह खरगोशों को खाया करता था और उसी के भूत को कुलहाडी लिए लोग वहां आज भी देखते हैं दोस्तों क्या आपको यह कहानी सच्चे लगती है प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं पांचवे और आखरी स्थान पर है पैरिस के कैंटकी में स्थित कॉलविली कवर्ड ब्रिज यह ब्रिज लकडियों से बना एक सुन्दर और मजबूत ब्रिज है जो की 124 फीट लंबा है लेकिन एक कहानी आज भी इस ब्रिज को भूतिया और रहस्य में बनाती है कहा जाता है कि 1930 के आसपास एक कपल अपनी गाड़ी से इस ब्रिज से गुजर रहा था कि अचानक ही उनका गाड़ी पर से नियंत्रण हट गया और उनकी गाड़ी बेकाबू होकर पानी में गिर गई जिसकी वजह से उनकी मौत हो गई और कहते हैं कि उनकी ही आत्मा आज भी वहां भटकती है और अगर आप आज भी वहां रात में गाड़ी लेकर जाते हैं तो आपको आपके पीछे से एक तेज रोशनी आती हुई दिखती है और जो कि आपको नीचे पानी में फैक देती है दोस्तों यह सब सुनने में बहुत ही ज्यादा डरावना और दहशत भरा लगता है तो दोस्तों यह थे वे दुनिया के सबसे खतरना दहशत भरे और रहसिमई ब्रिज जो की आज भी भूतों के होने का दावा करते हैं और जिनके आसपास जाने की कोई हिम्मत नहीं करता फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मुझे उम्मीर है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें और आपको यह वीडियो कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं